Hello everyone and welcome to Instant Biology by Dr. Neelabh. मैं फिर से आ गया हूं आपके बीच में एक बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के साथ। बहुत सारे स्टूडेंट्स गवर्नमेंट internship के लिए अलग अलग वेबसाइट्स पे अलग अलग एजेंसीज़ में अप्लाई करते हैं, बट उनको अच्छी अपॉर्चुनिटी नहीं मिल पाती। उनका एम रहता है कि किसी तरीके से हम बेहतर गवर्नमेंट एजेंसी में internship करें ताकि हमारा सीवी बूस्ट हो सके, और ऐसी internship में अप्लाई करना चाहते हैं जहाँ पे कुछ Fellowship भी मिल सके, कुछ stipend भी मिल सके। कल ऐसी ही एक internship प्रोग्राम के बारे में मैंने आपको अपने वीडियो चैनल के ऊपर बताया था। आज भी मैं वही एक और internship प्रोग्राम है, बहुत ही अच्छा internship प्रोग्राम है, इसरो की तरफ से internship प्रोग्राम है। यहाँ पे आपको stipend भी दिया जाएगा। Vikram Sarabhai Space Centre की तरफ से एक नोटिफिकेशन आया हुआ है जिसके ज़रिए आप अलग-अलग डोमेन्स के बहुत सारी पोजीशंस आई हुई हैं, चाहे वो आप किसी इंजीनियरिंग फील्ड के हों, चाहे नॉन इंजीनियरिंग फील्ड के हों, आपके लिए बहुत सारी वैकेंसीज आई हुई हैं। आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, internship कर सकते हो, training कर सकते हो और आपको stipend भी मिलेगा। तो ये वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि हो सकता है कि आपके रिलेटेड जो प्रोग्राम हो, आपसे रिलेटेड जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हो वो बाद में आए, तो आपको सारी इन्फॉर्मेशन पूरी तरीके से मिल जाए, इसलिए वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक हम्बल रिक्वेस्ट है कि अगर आपको चैनल पे दिया जाने वाला कंटेंट पसंद आता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं देखता हूँ कि बहुत सारे स्टूडेंट्स को चैनल से, वीडियो से फ़ायदा तो होता है, बट वो चैनल सब्सक्राइब नहीं करते। आपका सब्सक्रिप्शन ही हमारा मोटिवेशन है। हम चाहते हैं कि हम मोटिवेटेड रहें और आपके लिए और बेहतर कंटेंट हर बार लेकर के आते रहें। तो बिना देर किए हुए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप देख सकते हैं मैं इस समय Vikram Sarabhai Space Centre की वेबसाइट के ऊपर हूँ, जिसकी वेबसाइट यहाँ पे दी हुई है। इसको मैं डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी ऐड कर दूंगा ताकि आप डायरेक्टली यहाँ पे आ सकें। अपार्ट फ्रॉम that, इससे रिलेटेड जो भी पीडीएफ डॉक्यूमेंट अवेलेबल होगा उसको अपने Telegram Group के ऊपर पोस्ट कर दूंगा। Telegram Group का भी लिंक डिस्क्रिप्शन सेक्शन में दिया हुआ है, आप वहाँ से उसको चेकआउट कर सकते हैं। तो जैसे ही आप इस पेज के ऊपर आएंगे, यहाँ पे recruitment नोटिस के अंडर में selection of graduate and technical apprentices in VSSC for training year 2024-25। अब जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे दिख जाएगा selection of graduate apprentices BE BTech अगर है, या बैचलर्स इन hotelmanagement है, catering टेक्नोलॉजी है, या नॉन इंजीनियरिंग के बैकग्राउंड से अगर आप बिलोंग करते हैं तो आप यहाँ पे इस वाले पीडीएफ डॉक्यूमेंट को आप स्टडी कर सकते हैं। अब मैंने ऑलरेडी ये पीडीएफ डॉक्यूमेंट जो है वो डाउनलोड कर रखा है, तो मैं आपको वो दिखा देता हूँ कि वो पीडीएफ डॉक्यूमेंट किस तरीके से दिख रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये इसका डॉक्यूमेंट है। अब इसको चेकआउट कर लीजिए। मैं ये सबसे फर्स्ट पेज के ऊपर आ जाता हूँ। इसका जो डेट है वो 27/8/2024 को ये नोटिफाई हुआ है। इसका जो, जो लेटर है, लेटर का जो नंबर है वो यहाँ पे मेंशन्ड है, इसको चेकआउट कर लीजिएगा। अब कौन-कौन से एरिया के या कौन-कौन से स्टूडेंट्स यहाँ पे एलिजिबल हैं वो देख लीजिए। बीई बीटेक की डिग्री है अगर आपके पास, बैचलर्स इन hotelmanagement है, catering टेक्नोलॉजी है, या आप नॉन इंजीनियरिंग बैकग्राउंड को भी अगर आप बिलोंग करते हैं तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं।
अब ये जो Vikram Sarabhai Space Centre का जो ये training प्रोग्राम है 2024-25 के लिए है, from candidates who has acquired the qualification from recognised university coming under the southern region of board of apprenticeship training, Kerala, Tamil Nadu, Karnataka, Andhra Pradesh, Telangana और पुडुचेरी। यानी कि इन्हीं एरियाज़ या इन्हीं स्टेट्स को जो स्टूडेंट्स बिलोंग करते हैं वही यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। साफ तौर पे लिखा हुआ है, फिर से एक बार देखिए, for the training year 2025 from the candidates who has acquired the qualification from a recognised university. आपकी जो पढ़ाई होनी चाहिए वो इन स्टेट्स से होनी चाहिए। अब देखिए कौन कौन से एरियाज़ में कितनी वैकेंसीज निकली हुई है। एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग या एरोस्पेस इंजीनियरिंग की बात करें तो 15 पोजीशंस हैं। केमिकल इंजीनियरिंग के बहुत सारे स्टूडेंट्स जो हैं वो हमारे ऑडियंस हैं, वो पूछते रहते हैं कि हमारे लिए क्या पोजीशंस आती हैं। 10 पोजीशंस यहाँ पे दिख रही हैं। सिविल इंजीनियरिंग की 12 पोजीशंस हैं। कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग की 20 पोजीशंस हैं। इलेक्ट्रिकल की 12, इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग की 43, काफ़ी ज़्यादा पोजीशंस हैं। मैकेनिकल की 45, बहुत ज़्यादा पोजीशंस हैं। मेटलर्जी की 6 पोजीशंस हैं। प्रोडक्शन इंजीनियरिंग की 6 पोजीशंस हैं। फायर एंड सेफ्टी इंजीनियरिंग की 2 पोजीशंस हैं। तो यहाँ पे अगर आप देख पा रहे हो तो अगर आप इस फील्ड को बिलोंग करते हैं, इन फील्ड्स को बिलोंग करते हैं, तो आपके पास इंजीनियरिंग डिग्री होनी चाहिए। 4 या 3 years duration for the lateral entry granted by the recognised university, और आपका जो सी जी पी ए होना चाहिए वो या तो 6.84 हो या परसेंटेज मार्क्स जो होना चाहिए वो 65% होने चाहिए। अब hotelmanagement की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे 4 पोजीशंस आई हुई हैं। आप देख सकते हैं ये पोजीशंस, नंबर ऑफ पोजीशंस लिखी हुई हैं, तो 4 पोजीशंस हैं hotelmanagement में। तो फर्स्ट क्लास डिग्री अगर 4 साल की है hotelmanagement की तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। मिनिमम मार्क्स 60% है। अब यहाँ पे देखिए नॉन इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स की अगर मैं बात करूँ तो जनरल ग्रेजुएट्स जो हैं यहाँ पे 100 सीट्स आई हुई हैं, काफ़ी ज़्यादा सीट्स हैं। आपको यहाँ पे बैचलर्स डिग्री आपके पास होनी चाहिए, 3 साल का ड्यूरेशन उसका होना चाहिए और आपके पास जो मार्क्स होने चाहिए वो 60% मार्क्स या 6.32 सी जी पी ए होना चाहिए। अब कैंडिडेट जिनके पास डिग्री अप्रैल 2020 के पहले की है या वो फाइनल ईयर एग्ज़ाम में अपीयर कर रहे हैं या रिजल्ट अवेटेड कैटेगरी में है या एम ई एम टेक कर रहे हैं, ऐसे स्टूडेंट्स अप्लाई करने के लिए एलिजिबल नहीं है। ये पॉइंट याद रखिएगा। Next, where a university mentions, अगर किसी कोई यूनिवर्सिटी जो है वो सी जी पी ए और परसेंटेज ऑफ मार्क्स दोनों ही मेंशन कर रही है तो आपका एटलीस्ट वन जो है वो एलिजिबिलिटी नॉर्म्स के हिसाब से पूरा होना चाहिए। अब अगर आपके पास सी जी पी ए मेंशनड है तो आप उसको परसेंटेज में कन्वर्ट नहीं करेंगे, जो मेंशनड है उसी चीज़ को लिखना है। परसेंटेज मेंशनड है तो परसेंटेज लिख दीजिए और अगर सी जी पी ए मेंशनड है आपकी डिग्री में तो सी जी पी ए लिख दीजिए, कन्वर्ट करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे लिखा हुआ है कि आपको जो स्टाइपेंड मिलेगा वो नौ हज़ार रुपये पर मंथ के हिसाब से मिलेगा और ये training एक साल के लिए वैलिड होगी।
ये training कहाँ पे होगी, यानी कि इसका जो अगर हम बात करें तो Vikram Sarabhai Space Centre में ही होगी। लेकिन अगर इसका इंटरव्यू के बारे में बात करें तो इंटरव्यू कहाँ पे है और कितनी तारीख को है? Thirty first eight twenty twenty four, यानी कि इकतीस अगस्त दो हज़ार चौबीस को है ये इंटरव्यू। और कहाँ पे लोकेटेड है? आ, ये government women's polytechnic college south Kalamassery Ernakulam district Kerala में ये सिचुएटेड है। और सुबह साढ़े नौ बजे से पाँच बजे तक यहाँ पे इंटरव्यूज़ चलेंगे। अगर हम देखें तो जो एज लिमिट है वो thirty one eight twenty twenty four को काउंट होगी और एज लिमिट की क्राइटेरिया यहाँ पे दिया हुआ है। अनरिजर्व कैंडिडेट के लिए अट्ठाईस साल है, ओबीसी के लिए थर्टी वन ईयर्स है, एससी के लिए थर्टी थ्री, एसटी के लिए भी थर्टी थ्री, लेकिन अगर आप फिजिकली डिसेबल्ड भी हैं तो यहाँ पे ये ऐड हो जाएगा। अब अगर हम देखें तो candidates who have completed five years after acquiring the prescribed qualification are not eligible for apprenticeship training. अगर पाँच साल से ऊपर हो चुका है आपको अपनी डिग्री कंप्लीट किए हुए तो आप यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते। Candidates who qualified from recognised university coming under southern region of ये जो स्टेट्स हैं will be given priority. Candidates from other university will be considered only in case there is shortage of applications as mentioned in the above discipline. तो ऐसा नहीं है कि जो बाकी कैंडिडेट्स हैं वो अप्लाई नहीं कर सकते, बाकी कैंडिडेट्स भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन प्रायोरिटी जो है वो ऐसे स्टेट्स के कैंडिडेट्स को दी जाएगी। ठीक है, यहाँ तक की बात होगी। अगर आपने कभी apprenticeship अब से पहले कर रखी है तो आप अप्लाई नहीं कर सकते। इसके अलावा अगर हम देखें तो ये कुछ भी नहीं है। यहाँ पे वॉक इन इंटरव्यू होगा इकतीस आठ दो हज़ार चौबीस को वॉक इन इंटरव्यू है। एप्लीकेशंस किसी भी और तरीके से एक्सेप्ट नहीं की जाएंगी, आपको वॉक इन के दौरान ही अपने सारे डॉक्यूमेंट्स वगैरह लेकर के जाने होंगे। यहाँ पे देख सकते हैं नेक्स्ट, आपको क्या-क्या लेकर के जाना होगा, अपने ओरिजिनल्स और सेल्फ अटेस्टेड कॉपीज़ लेकर के जानी होंगी। B E, B tech, B H M, non engineering degree certificate, जितनी भी सर्टिफिकेट्स वगैरह यहाँ पे मेंशनड है उनको लेकर के आपको जाना होगा। नेक्स्ट अगर मैं बात करता हूँ तो selection will be based on highest marks scored by the candidates in relevant examination and due weightage to reservation categories. तो आपके जो सिलेक्शन होगा वो एग्ज़ाम के बेसिस पे होगा और जो भी स्टूडेंट का जितना ज़्यादा मार्क्स होगा रिजर्वेशन भी यहाँ पे काउंट होगा ऑफकोर्स। तो ये सारी की सारी डिटेल्स हो गई इस पोजीशन के लिए अप्लाई करने के लिए। वॉक इन है तो आपको कुछ भी अप्लाई मतलब कुछ भी पोस्ट नहीं करना है, अपना सारा डॉक्यूमेंट लेकर के आपको यहाँ पे पहुँचना है। डेट मैंने आपको बताई दी। तो आप देख सकते हैं एक चीज़ कि ये आया ही ट्वेंटी सेवेंथ को है, सत्ताईस आठ दो हज़ार चौबीस को ये अनाउंस हुआ है और इसकी जो इंटरव्यू वगैरह का प्रोसेस है वो इकतीस आठ दो हज़ार चौबीस को है। तो ये इतना कम टाइम का ड्यूरेशन जो दिया गया है, मुझे समझ में नहीं आ रहा कि इतनी कम देर में जो स्टूडेंट है वो कैसे पहुंच पाएंगे या कैसे जब बाहर के स्टूडेंट है वो कैसे अप्लाई कर पाएंगे। एनीवेज, जैसे ही मुझे पता चला वैसे मैंने आपको इन्फॉर्म कर दिया। उम्मीद है कि ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इसे ज़रूर लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। Thank you so much, have a good day.